हेलो फ्रेंड्स, मैं अनामिका, मेरे किचन में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं मैगी स्टफिंग इडली की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसे बनाना बहुत ही आसान है और बच्चे इसे बहुत प्रेम से खाते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए हम इसका इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। यहाँ पे हमने एक पैकेट मैगी को बॉयल करके पानी से स्टेन कर लिया है। मैगी अपनी ठंडी हो चुकी है। थोड़ा सा हम गाजर लिए हैं, थोड़ा ग्रीन कैप्सिकम, रेड कैप्सिकम और येलो कैप्सिकम ले रखे हैं, चिल्ली फ्लेक्स, नींबू का रस, नमक, ब्लैक पेपर, शुगर, राई यानी कि मस्टर्ड सीड, इडली का पेस्ट और फ्राई के लिए हम थोड़ा सा तेल यूज करेंगे। तो सबसे पहले हम गैस पे एक फ्राई पैन ले लेंगे और उसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे, यानी कि एक चम्मच के बराबर। तेल को हमें हल्का सा गर्म होने देना है और इसमें हम आधी चम्मच मस्टर्ड सीड डालेंगे, यानी कि राई का दाना। राई को हमें हल्का सा चटकने देना है, इसे हमें काला नहीं होने देना है। आप सुन सकते हैं इसमें से फूटने की आवाज़ आने लगी है। इसी टाइम पे हम इसमें सभी सब्जियां साथ में डाल देंगे। ये सब्जियां बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाती है, इसके लिए हमें अलग अलग डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हम इसे 1.5 से 2 मिनट तक चलाएंगे तो ये सॉफ्ट हो जाएगी। अब हम इसमें नमक और मसाला ऐड कर लेंगे। तो इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक डाल लेंगे, थोड़ा सा हम ब्लैक पेपर डालेंगे, थोड़ा सा चिल्ली फ्लेक्स डाल लेंगे। बच्चों के लिए बना रहे हैं, इसके लिए हम चिल्ली फ्लेक्स बहुत ही कम डाल रहे हैं। सभी को हम मिक्स कर लेंगे और साथ में हम मैगी भी डाल के मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं अपनी मैगी की स्टफिंग तैयार हो चुकी है। अब हम इसे किसी दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे ताकि ये ठंडा हो जाए।
अब हम एक इडली कुकर लेंगे और उस कुकर में हम एक गिलास पानी डालेंगे। पानी जाली के नीचे तक होना चाहिए। इसके ऊपर हम इडली मेकर रख लेंगे और इसमें हम थोड़ा थोड़ा इडली का बेटर डालेंगे, यानी कि हमें आधी मोल्ड ही बेटर डालनी है। आप देख सकते हैं यहाँ पे आधी चम्मच में अपनी मोल्ड जो है आधा भर जा रहा है। तो आपकी साइज जैसी हो मोल्ड की उसी अनुसार इडली का बेटर डालिए। अब हम इसके बीच में थोड़ा थोड़ा स्टफिंग डालेंगे। तो बीच में हम थोड़ा थोड़ा मैगी स्टफिंग डाल देंगे। हम बच्चों के लिए बनाए हैं, इसके लिए इसमें ज़्यादा सब्जी या मसाला ऐड नहीं किए हैं। अगर बड़ों के लिए बना रही हैं तो इसमें और भी मसाला ऐड कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होता है। अगर आप इसे बच्चों को लंच बॉक्स में देती हैं तो बच्चे फटाफट चट करके आ जाते हैं। अब हम इसे बेटर से कवर कर लेंगे। सभी बेटर से हमने कवर कर लिया है। अब ढक्कन लगा के इसे हम तेज फ्लेम पे 10 मिनट तक स्टीम कर लेंगे। 10 मिनट हो चुका है। हाथ में हम ग्लव्स पहन के ढक्कन को हटा लेंगे और बीच से हम मोल्ड को निकाल लेंगे। ध्यान रहे गर्म होती है तो या तो आप कपड़ा की मदद से या पकड़ की मदद से निकालिए। आप देख सकते हैं अपनी इडली फूल के डबल हो गई है। अब हम एक नाइफ की मदद से इसे डिमोल्ड कर लेंगे। अब इसके हम दो दो पीसेस कर लेंगे।
देख सकते हैं कितनी बढ़िया अपनी स्टफिंग इडली बनके तैयार हुई है। तो सभी इडली को हम ऐसे काट लेंगे और अपनी मनपसंद चटनी के साथ सर्व करेंगे। आप भी बनाइए और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए।